नमस्कार किसान भाइयों, अगर हम बात करते हैं गेहूं की हम ग्रोथ यानी कल्लों की संख्या, कल्लों में अधिक से अधिक गेहूं में फुटाव को हम कैसे बढ़ा सकते हैं, गेहूं का अच्छे से विकास कैसे हो, इसके लिए जो हमें ग्रोथ प्रमोटर यूज करने होते हैं उसके बारे में यहाँ पर दोस्तों हम जानकारी दे रहे हैं। अगर आप इनके बारे में ग्रोथ प्रमोटर में कौन-कौन से तत्वों का क्या-क्या कार्य रहता है विशेष रूप से जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट में बताइएगा। ज़्यादा कमेंटें आएंगी तो हम आपको एक-एक पोषक तत्व जो इसमें ग्रोथ प्रमोटर में मौजूद होता है उसके क्या कार्य होते हैं, कब वो कार्य करता है, हम पूरी विस्तार से एक पूरी सीरीज बना करके आपको जानकारी दे देंगे, जिससे आप जब भी आप किसी फसल में जाने डालेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा इसमें तत्व है और उसका कार्य क्या रहता है। तो इसके लिए आपको इतना छोटा सा कार्य करना पड़ेगा। कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको ग्रोथ प्रमोटर में जो पोषक तत्व होते हैं उन तत्वों के बारे में जानकारी चाहिए तो दोस्तों कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे और भी आगे की वीडियो भी देखने को मिलती रहेंगी। यदि हम बात करें कि गेहूं में जो ग्रोथ बढ़ाने का सिस्टम होता है उसमें ग्रोथ प्रमोटर जो है बहुत अहम भूमिका निभाता है, क्योंकि जो ग्रोथ प्रमोटर होते हैं उसमें जो ग्रोथ बढ़ाने वाले तत्व होते हैं वो मौजूद होते हैं, लेकिन उनका कार्य अलग-अलग रहता है। तो मुख्य रूप से जो हम गेहूं में पोषक तत्वों को पूरा करते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और अन्य तत्व, तो उनसे जो है पौधे का विकास तो होता है, लेकिन पौधे में अधिक फुटाव हो, सेल्स का विभाजन हो, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा कल्ले निकलें, पौधे का वृद्धि और विकास अच्छे से हो, सब कुछ मेंटेन रहे, तो इसके लिए आपको ग्रोथ प्रमोटर डालना पड़ेगा। अब ग्रोथ प्रमोटर देखते होंगे कि मार्केट में बहुत ही भरमार है ग्रोथ प्रमोटरों की, अलग-अलग कंपनियों के ग्रोथ प्रमोटर मिल जाएंगे, जिसमें से कुछ रासायनिक आते हैं और कुछ जैविक आते हैं। तो जो जैविक ग्रोथ प्रमोटर हैं इनका हमें यूज करना चाहिए, क्योंकि ये फसल में और भी अच्छे से और थोड़ा लंबे समय तक कार्य करते हैं, जबकि ये रासायनिक ग्रोथ प्रमोटर ऐसा नहीं कि कार्य नहीं करते हैं, लेकिन वो रासायनिक पद्धति पर बनने होते हैं, रासायनिक प्रक्रिया के द्वारा कार्य करते हैं, जिससे कहीं ना कहीं हमें नुकसान भी होता है। तो क्यों हम ऐसी चीज़ों का जहाँ तक बचना संभव हो बचें और जो जैविक ग्रोथ प्रमोटर हैं उनका यूज करें, ये काफ़ी अच्छे से काम करते हैं। अब जो जैविक ग्रोथ प्रमोटर हम डालते हैं, जैसे सागरिका हो गया, biovita हो गया, या और बहुत से कंपनियों के आते हैं, सबके तो नाम लेना यहाँ पर संभव नहीं है। तो आप ये देखिए कि ऑर्गेनिक जो ग्रोथ प्रमोटर होते हैं उसमें जो मुख्य पोषक तत्व होते हैं वो पाँच छः तत्व आपको मिल जाएंगे। एक तो फ्लविक एसिड मिल जाएगा, ह्यूमिक एसिड मिल जाएगा, ऑक्सिन, जिब्रेलिन और साइटोकाइनिन, ये तत्व होते हैं। और इनका कार्य जो है सबका अलग-अलग रहता है, एक जैसा कार्य नहीं होता, सबका अलग-अलग रहता है। तो थोड़ा जो इसमें मुख्य तत्वों की ज़रूरत होती है, जैसे कलों का फुटाव और विकास के लिए, उसके लिए आपको जो ह्यूमिक एसिड, जिब्रेलिक एसिड वाले जो ग्रोथ प्रमोटर हैं उसमें एक चीज़ और आपको देखना चाहिए कि ऑक्सिन, जिब्रेलिन और साइटोकिनिन ये चीज़ें मौजूद होनी चाहिए। यदि ये चीज़ें हैं तो आप जो भी ग्रोथ प्रमोटर यूज करेंगे वो काफ़ी अच्छे से कार्य करेगा, क्योंकि जिब्रेलिन जो होता है वो सेल्स को बढ़ाने का कार्य करता है, यानी सेल्स विभाजन जो ये होता है वो जिब्रेलिन का कार्य रहता है, जिससे पौधे के तने को बढ़ाना, बीज बनना और परागण में सहायक होता है। तो ये चीज़ें भी आपके पोषक तत्व में, ग्रोथ प्रमोटर में पोषक तत्व होना ज़रूरी है। वहीं ऑक्सिन और साइटोकाइनिन है, इसका कार्य बिल्कुल इसके उल्टा रहता है, यानी जिब्रेलिन के बिल्कुल उल्टा रहता है। ऑक्सिन और साइटोकाइनिन का कार्य क्या रहता है कि ये पहले जड़ में या कहीं एक भाग में होता है, जड़ से धीरे धीरे ये पौधे के अन्य भाग में पहुंचता है और ये विभाजन करने का कार्य करता है, पौधे की हाइट को कंट्रोल करता है। जब पौधे की हाइट कंट्रोल होगी, एक निश्चित हाइट शुरुआत में इतनी तेज़ी से नहीं भागेगी तो उसमें फुटाव होगा, यानी एक तरफ जो जिब्रेलिन एसिड है वो जो है अपना कार्य कर रहा है और दूसरी तरफ जो ऑक्सिन और साइटोकाइनिन है वो अपना कार्य करेंगे। तो जब सेल्स बढ़ेंगे तो उससे फुटाव होगा, तो नए कल्लों का विकास होगा और जब नए कल्लों का विकास होगा तो निश्चित ही आपके गेहूं की फसल में जो है नए कल्ले निकलेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा कल्ले निकलेंगे। तो इस तरह से जो ग्रोथ प्रमोटर मार्केट में उपलब्ध हैं, जब भी आप ख़रीदने जाएं, कंपनी का किसी हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, केवल बस आपको ध्यान रखना है ह्यूमिक एसिड, फ्लुइक एसिड और जिब्रेलिन, ऑक्सिन और साइटोकाइनिन, ये सभी तत्व होने ज़रूरी हैं। अगर ये तत्व उसमें मौजूद हैं तो निश्चित ही आप ग्रोथ प्रमोटर का पूरा लाभ ले पाएंगे और उसको जब भी अपनी फसल में डालेंगे अच्छे से काम करेंगे। देखिए जो सागरिका आती है, आप देखते होंगे सागरिका और जो biovita, इसकी जो जो चीज़ें मिक्स हो, मिली होती हैं उसको जब आप पढ़ेंगे तो उसमें पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी कि इसमें ऑक्सिन भी है, जिब्रेलिन भी है, साइटोकाइनिन भी है और अन्य भी पोषक तत्व आपको उसमें मौजूद मिल जाते हैं। हालांकि उसमें जो है ह्यूमिक एसिड नहीं होता है, लेकिन उससे इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा और ये सभी तत्व यदि मौजूद हैं तो उससे आपके पौधे की टेलिंग अच्छी हो जाएगी। लेकिन यदि गोल्ड आप sagarika gold डालते हैं तो उसमें ह्यूमिक एसिड भी साथ में मिक्स होता है, तो उसको भी आप ले सकते हैं। तो ये चीज़ें रही कि आप जो टेलिंग बढ़ाने की बात करते हैं तो यहाँ पर जो टेलरिंग बढ़ती है वो आपके खेत की ताकत और आपने जो ग्रोथ प्रमोटर दिया है वो कैसे काम करता है, अच्छे से काम करता है और तनाव आदि को दूर करता है, तो वो निश्चित ही पौधे में अधिक से अधिक कल्ले निकलेंगे। लेकिन आपने देखा होगा कि बहुत से लोगों का कहना है कि अगर आप ये चीज़ डाल देंगे तो इससे सौ, एक सौ पचास ऐसे कल्ले निकलेंगे। तो ऐसा दोस्तों बिल्कुल होने वाला नहीं है। आप ऐसी वीडियो या ऐसी जानकारी के भ्रम में बिल्कुल मत पड़ें, क्योंकि जो वैरायटी होती है, मैंने कई वीडियो में बताया है, जो वैरायटी आपने बुआई की है उसकी भी एक लिमिट होती है कि 15 से 18 20 कल्ले निकलेंगे, 8 से 10 कल्ले निकलेंगे या 20 से 25 कल्ले निकलेंगे। और उस वैरायटी के आधार पर कल्लों की जो संख्या, जैसे जिसमें 15 से 20 तक कल्ले निकलते हैं, तो अगर आप उसमें ग्रोथ प्रमोटर का यूज करेंगे तो अच्छे से जो है और फुटाव होगा, जिससे 25 तक कल्ले निकल जाएंगे, यानी 8-10 कल्ले तो वो बढ़ा सकता है।
कत्ते खन गए? कब के गए?
लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हमने ग्रोथ प्रमोटर डाला है तो 5 से 6 गुना अधिक, यानी जिसमें 25 कल्ले तक निकलने की क्षमता उसमें 100-150 कल्ले निकल जाएंगे। तो ऐसा दोस्तों बिल्कुल होने वाला नहीं है, क्योंकि यदि ऐसा होता तो जो वैरायटियाँ एकड़ में 18-20 कुंतल पैदावार देती हैं वो 150 तक कुंतल पैदावार दे दे और सभी किसान एकदम मालामाल बन जाएं।
बहुत बड़ा लौंडा गाड़ी चलावत जा रहा है।
तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है। हाँ, इतना ज़रूर है कि जब भी आप ग्रोथ प्रमोटर डालें तो उसका टाइम ध्यान रखें, बार-बार ग्रोथ प्रमोटर को यूज ना करें। एक समय से जो समय होता है 30 दिन तक ग्रोथ प्रमोटर काम करता है, उसके बाद ही डालें। और फूल की अवस्था में भी ये काम करता है, जड़ों के विकास में और पौधे में कल्लों का फुटाव और पौधे के वृद्धि और विकास सब में काम करता है। तो सभी तरह के जो अलग-अलग तत्व हैं उनका अलग-अलग कार्य रहता है, अलग-अलग प्रोसेस पे वो कार्य करते हैं, जिससे आपकी पैदावार बढ़ेगी। एक तो कल्लों की संख्या बढ़ जाएगी, जड़ों का अच्छे से विकास होगा तो पोषक तत्व पौधा अच्छे से ले पाएगा, तने का अच्छे से विकास होगा और पौधा हरा भरा रहेगा। और जब फूल की अवस्था में उसके पहले डालेंगे तो जो जिब्रेलिन है वो अपना कार्य करेगा, पौधे को सीधा खड़ा रखने में भी मदद करेगा, बीज बनने के समय जो है पराग नली को भी विकास करता है, यानी परागण की प्रोसेस को भी अच्छे से कंप्लीट करता है। तो इस तरह से आपको फ़ायदा मिलेगा। लेकिन इसका दोस्तों ये बिल्कुल मतलब मत समझिए कि कोई जानकारी आपको दे रहा है कि 100 से 150 कल्ले निकलेंगे, ऐसा नहीं है। 30 से 35 40 तक कल्ले निकल सकते हैं और उस वैरायटी पर भी काफ़ी निर्भर करता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि कोई डाउट है तो कमेंट में बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे तो मैं उस रिलेटेड भी जानकारी आपको दे दूंगा। तो बस दोस्तों आज की जानकारी इतनी ही, मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।